मुंबई वालों के लफड़ा मैंने नहीं किया था वो भी उसने जान बुझकर नहीं जजबात में आकर किया था तू सच कह रहा है मुंबई वालों से तरह कोई लेना देना नहीं है नहीं सर तू लेफ्ट हेंडर है क्या सर लिखने पढ़े का काम बायाँ से करता है क्या मतलब तू नहीं जानता कि लेफ्ट राइट क्या होता है अपना नाम और पता इसमें लिख दे मुंबई में कितने सालों तक था मैं मुंबई कभी नहीं किया सर पाकिस्तानी टेररिस्ट से तुम्हारे क्या लेना देना है? तर्रुर्ड से यह आप कैसी बातें कर रहें? तो मंबई में रहता था न से तेरष्समंड भी था अब यह सचाही तेरे मूँसे होगा अलवाउंगा सर क्या है वी गौत इस इंवेस्टिकेशन रिपोर्ट सर इसमें लिखा यह केरला से बाहर गया है यह भी लिखा है यह कुछ दिनों के लिए अपने परस्नों काम से बाहर गया हुम अच्रीजकेशन रे बाद से बाहर बाहर अपने यह वा स्वेए रॉप अदे आलए दे मोड़े अदे तो इसकी तलाश अपको है यह है वो फाइल जिससे हमने शेहर से ढूंड निकाला है आप त्याहें तो देख सकते हैं यह राजा के खिलाब मुंबई प्रूस्टेशन में दर्च हुई फाइल है पोलिस रिकॉर्ड में 2005 नौवंबर 25 को राजा पुलिस इंकाउंटर में मारा जा चुका है पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट में उसकी बॉड़ी से मिला था 30 बुलेट एक तम एक जैसे दो लोग आई काउंट बिलीब दिस एनिवे आई वांट टॉक्तु तो रुके रस्टिडी में कहीं कुछ उचनीच हो गई तो कैसे पुष्टाच करना चाहिए यह पूलिस से बहतर मैं जानता हूं अच्छा एह मश्या मैंने आपको पैचाना नहीं तुम मुझे इतनी जल्दी भूल नहीं सकती हो मैं आपको नहीं जानता है तुम मुझे जानता है और मैं तुझे छालीज छालीज मुझा आए इम रियली सॉरी ये वो नहीं है जिस राजा को मैं जानता हूँ उसके अंदर इतनी सहन शक्ति नहीं है उसके बदन को हात लगाते ही पल भर में वो भूका शेर बन जाता है वैसा ता राजा जस्ट लीव इंग अब मुश्किल है साथ हम तेरे बड़े बाप लोगों को इसकी जिन्दगी किमत चुका कर मैं यहां पर आया हूँ सुन चले दरा असली गुनेगार तक पहुँचने के लिए कभी कभार ऐसा करना पड़ता है कोई बात ने तुम जाओ मैं जानता हूं साथ इन्हीं लोगों ने सब कुछ करवाया है कोड तक वो लोग कहां पहुंच बाते हैं लेकिन पुलिस हो गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं सब जरा रुको इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश कीन है तो तू जिन्दा नहीं बचेगा क्या समझा मेरा किसी से कोई बहर नहीं है मैं किस से शिकायत करूंगा जोर्ज इसे इसके घर पर छोड़ दो मैं अरॉआधब यारुआवड़ जला नहीं है पर आपप पाव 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 जले जलेगा है क्या होजी? अरे, कुछ नहीं हुआ, पुलिस वालों को खलत फेमी हुई थी, उन्हें पता चला कि मैं बेगुना हूँ तो मुझे यहां तक छोड़ने आए, है ना सर? एक मिनट रूखिये सर, आप मेरे सगे बेटे के साथ ऐसा सलूख करते तो, शायद मैं बरदास्त कर लेता, क्योंकि वो एक गुनहगार है, उसके बदले में ही, भगवान ने मुझे शेकर जैसा शरीप दामात दिया, इसने क्या गुनाह किया जो आप ले गए, जिसका कोई न गुडिया, तुम सोही क्यों नहीं, पापा डर लग रहा है, किस बात का डर बेटा, इस से पुलिस वाले आए तो, अब कभी पुलिस नहीं आएगी, तुम सोचा बेटा, तुम रोकर इसे और डर आ रही हो, मैंने तुम से पहले ही कहा था कि मेरे पीछे भाग लो, मैं तो बच गया, समझ गया है, पुलिस की जात कैसी होती है, कौन है शेकर बेटा, मौसाब गय नहीं, तु अभी तक यहीं है, कल भाग यहां से, अरे रुगी है, बेटा, कांदान को बरबाद करने वाला आसूर है ऐसा मैंने क्या किया, तेरी संगत में रहकर मेरा बेटा बरबाद हो गया, उससे तेरा जी नहीं भरा तो मेरे बेटी का घर बरबाद करने आया, मैं तो यहां जी जो और बच्ची से मिलने आया था, अगर मुझसे किसी को तकलीफ है, तो मैं चला जाता हूँ, कल सुबे पह आया हूँ, जल्दी से आगे हाँ, जल्दी से टिकेट कोई बाकि एक टिकर दो होलो, साइड दो, जल्दी से पोलो टिकेट, चड़ो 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 चड़ो, जल्दी से चड़ो चलो आओ जल्दी से कंडुक्टर ब्रिज आया क्या ब्रिज आएगा तो बता दूंगा कि आगे बोलो कैसे लोग हैं जिने इतना भी ख्याल नहीं रहता कि महिला सीट पर बैठें अब यह विचारी कैसे सफर करें और भाई साब यह महिला सीट है इने बैठने दीजिए लीड तो पताना है और कोई यहां पर आप तुझे क्या तकली पर चुपराना तो यहीं नामर्द बना देंगा चल्ब जबाए तब बाद में देखूंगा तुम्हारा नाम क्या है बेटा अनिल वर्मा कुमार अनिल पर की पैसे देता हो कंडुक्टर साब ब्रिज आएगा तो ब महादेवपूर से तो ब्रिज के पास कौन रहता है मेरी जीजा वहां के पेट्रोल पंप के मैनेजर है पेट्रोल पंप के बाजुवाला धाबा भी जीजा जी ही चलाते हैं उसके पीछे ही वो रहते हैं वहाँट साल हो गया उनसे मिले हुए अचानक ही उन्होंने जीज उतरना है मुस्तीबत है उतरने का जल्दी से उत्रो पीछे के रास्ते से चले जाना वापे समझ क्या रखाये तुने मैं आली बाग से आया हूँ गाडी पीछे रिवर्सका पीछले चले पीछे रिवर्सका पालतो बगवास मत करो है समझ क्या रखाया मुझे क्या गुसा क्यों रही है तो दांत तोड़के रख दूगी अरे यह तो एक लेंदेन है एक मेरे पास इतना पैसा है सब देखता हूं देखो मैं अपनी वादे से फिरता नहीं होगा क्या हो दिदी वहां पे जगा चल रहा है ज़रा देख कर तो आ सब्सक्राइब करता हूं कौन है तू मैं गरीब नौकार हूं पेट पाल ने के लिए शेकर भाईया के डाबे पे काम करता हूं मैं तो लफड़ा क्यूं कर रहा है कोई लफड़ा नहीं है उसे देखिए वो कह रहा है उसे पेट्रॉल नहीं कुछ और चाहिए कौन है तू तू कौन है बे बताओं मैं तुझे कौन हूं मैं जल बैठ गाड़ी में चल निकल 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 यहां से लड़कियों की बेज़ेती बरतार्श नहीं करता मैं यह मुझे नहीं मालूँ कि तूम्हारा नाम क्या है रमा रमा रेष्मा अच्छा नाम है और मुझे तुलसी चळां मिध्य शादी शुर्दा हो नहीं कब तक कैसे कुंवारी रहोगी चांद गर बसाने के रादा नहीं है क्या हूं एलो कौन है मैंने पर चाना नहीं अनिलवर्मा कुमार अनिलवर्मा चुटकी बैन हो कैसी यो चुटकी क्यों जिदी बड़ी मागी इसकी शादी हो जाया इसके बच्चे हो जाए हैं फिर मेरे लिए ये चुटी बैन चुटकी रहेगी न तो अब समझा कि तुम घुडिया कह तुम्हारी सेहत बहुत ज्यादा गिर गई है थोड़ा पॉष्टिक आहां खाया करूँ लगता है बहुत दिनों के बाद अपनी बहन को देख रहे हुँ आपके शादी हो गई क्या पहली वाली चल बसी दूसरी करनी है मैं नाम किया है वाली छॉल वाली डिवiell belonging को समाल कर लो पापा ले आएंगे यह था toolbar क्या है बच्ची को समाल करना जांअ bigger पार्टी मेरे काम के लायक ही क्या पोला चाय पिता मलाई वाला दूद्ध पिता है रम मिला कर असुन चुटके पूरा शरीर दुख रहा है मेरा जरा पानी गरम कर दे नहाना है मुझे इतने सालों से अनिल भाया का अधा पता ही नहीं था शेकर तो इसे इतनी नफरत करते हैं कि गुस्ते से लाल पीले हो जाएंगे मेरी बेठी यहां पढ़ती है आज उसके स्कूल का बार्शी कुछ सब है प्रोग्राम है इसलिए उसे लेने आया होगा है इस संगीत के प्रोग्राम में पहला स्थांजी से मिला है उसका नाम है दुर्गा जिसने सब का मन मुह लिया आज प्राइस रिस्ट्रिप्यूशन के लिए हमारे आज की माननी आती थी आदर निये तामिल नाडु के ची सेकेटरी महेंद्र वर्मा जी की धरम पत्नी श्री मती विद्या लक्ष्मी जी कृप्या स्टेज पर आईए थैंक यू कुंग्राचुलेशन थैंक यू मैम वेरी बहुत सुरीबी तुम्हें ये गाना किसा सिखाए पापा ने वो यहीं पर है कहां पर अभी तो यहीं पर थे ओ कोई बात नहीं अच्छ बाए बाए च्रीव यहीं। पापा यू देखो यह मुझे मिला है लोड खाली करो आज़ा मौसे जी यह बाहर कितना कुड़ा और कच्रा बिख्रा बड़ा है इन्हें साफ करवा देती तरिफ खाना पका कर देना ही काफी नहीं होता आस पास की एरिया में साफ सफाई होगी तो लोगों को अच्छा लगेगा समझ गई हाँ कि इतनी बाहर काई कि यहां पोस्टर वगरे मत लगवाव पर कोई मानता ही नहीं वह के दार कहां चला गिए लगता है कहीं बाहर गया है मम्मी यह दोनों मुझे मिले मेरा बेट्टा वेरी गोड मा जरा मेरे टावल देदेना में आने जा रहा हूं अनिल भाई आये है अनिल भाई यह इसलिए पता नहीं कह रहे थे जीजा जी ने बुलाया है जीजू ने कौन जीजू मुझे तो उसकी सूरत देखते ही चड़ा दुरका बहुत ही नाराज है क्यों उसने आपको स्टेज से देखा और आप स्टेज पे गए नहीं मैं आचानक स्टेज पर कैसे चला जाता लोगों को बुरा लग सकता था तुम हमेशा अपने आपको इतना छोटा क्यों समझते हो शेखर इतना कॉंप्लेक्स अच्छा नह कि बच्ची को प्राइस देने के लिए आती थी बनकर जो वी आई पी आई थी वो हमारे गाओं की विद्या लक्ष्मी थी मेरे माता पिता की देहांत के बाद मैं उन्हीं के घर पर पड़ा हम दोनों एकी क्लास में पढ़ते थे हम दोनों सगे भाई बहन की तरह थे एक पा कि मैं विद्या लक्ष्मी से कभी नहीं मिला लेकिन आज मैंने उसे देखा उसे देखते ही मैंने उसे फॉरण पैचान लिया इसलिए मैं बहां नहीं किया मैंने तुमसे पूछा इसलिए तुम्हें बुरा लगा ना हरे नहीं सबका खाना तेयार हो गया है नजर मत चुराइए ऐसा कुछ नहीं हो रहा है हर काम के लिए वक्त होता है समझे यह यह पराठा और चिक लिए कि यह लेजी छै पराठा रिक जी ऑगैं यह रोग दो राइशा यह मेरे पैसे कितना हुआ जो रुपे डर मेरे पास्ट का नोट है जाए बाइस दे चाहरु रुपे वापस दे हां एक दो तीन चार ठीक है जा अरे भाई साब भाड़ा औटो का भाड़ा तेरे आटो का भाड़ा हुआ सो रुपया इस ने पांचो दिया और चार सो तुने मुझे वापस दिया तो अब बागी क्या है चले करो हिसाब बराबर हुआ ना फिर क्या बोलता है इसाम नहीं आता कि है तुझे उन सो रुपया भाड़ा उसने पांचो रुपया दिये चार सो रुपया मैंने वापस दिये बिल्कुल सही है यार बेकार में दिमाग खरब कर रहा है यह लीज़े अर्व मालिक केदार कहां गया था वह क्या है कि भाई साब को घुमाने गया था कल से काम पे आन प्रणा भी नहीं दिये तो फिर मुझे बुलाई कियों इसने बुलाया आप इने तो लिगी थी वह चिठी कौन सी चिठी वह चिठी यह लो पड़कर देखो प्यारे साले साब मेरा नमस्कार सुईकार कीजी आशा करता हूँ वहां सब कुशल हो लिए यहां बहुत ही आवश्यक काम है आप तुरंत आ जाईए मुझे एक प्रोसेश प्रोसेशन प्रोसेशन मालिक ठीक से पढ़ी है प्यारे साले साब आपका जीजा यह चिठी मैंने नहीं लिखी और यह मेरे हैंड़ाइटिंग नहीं मुझे किसी तरह के प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारी तरह किसी से लड़ाई जगड़े नहीं करता अब आगे है तो कुछ दिन रहने दीजे मालिक नाकपंच में के तिवहार के दिन मेरा कुछ देख लों उसके बाद जाना हाराम से ठेक मालिक Sadly प्रोटेक्शन अपने प्रोटेक्शन अपने प्रोटेक्शन के लिए उपínhस्टे के पता कि दीदी के परिवार में एक बहुत şurूथ है जब अपने परिवार में एतना बड़ा गुंड़ा है तो बाहर से गूंडा है कि क्या जोर रहा थी इसलिए चिट्टिल की मारिया का मत माफ कर दीजे मुझे दुखेगा अब कुछ दिनों के लिए जेव खर्च की चिंताने वो कैसे सोच रहा था कि जीजा जी से काम के पैसे कैसे अब कोई चिंतानी पैसे तो तू देगा ना मैं दो मसाला डूसा बनाओ बोलने वाला आप वहां पर चली आज कल के मर्दों से जादा काम करने के इस बुढ़िया को यहां रसोई से निगाल कर बाहर हाथ दुलाने के लिए खड़ा करेंगे तो यहां आने वाले सभी लोग खुश हो जाएंगे सही है ना अनिल भाई आप चाहते क्या है मैं ज़रा है आपका असली रूप हाँ आज तक आपने किसी को एक थपड़ भी नहीं मारा है और अनिल भाईया को अपना असली रूप दिखाने की बात कर रही है चल लाइए मासी आप सो जाईए ठीक है गुडिया सो गई क्या तो गई बदमाश कहीं की पापा कहा है पापा को होटल बन करना है स्वामी को श्लोक सुमा कर सुला दिया और आज का हिसा पुरा करके टेबल पर रख दिया है अब मैं जाओ क्या रात को रिहर्साल है मालिक तो बाजल्दी आना देर मत करना काने में क्या है अरे साब मोटल तो बंद हो चुका है बाहर डीएसपी साब बैठे है ना मत बोल चपाथी और चिकन करी बना कर दे सकता हूं लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा चलेगा ज्यादा लेट मत करना राधा दो सोड़ा ले रहा हूं जी राधा जी जरा आटा लेकर आना अहां सर खाना तैयार है काम वाले सब चले गए आप हैं इसलिए मैंने मैंने तुम्हें कहीं देखा है यह मेरी घरवाली है अरे जरा रुको तो हम पहले भी एक दूसरे से मिले हैं तुम कहा की रहने वाली हो चित्थ ओ चित्थ चित्थ गाओं की रहने वाली हो अब समज में आया तुम वो पीपल के पास रहने वाले गंगाधर की बेटी हो न राधा तेरा बाप मार गया क्यों तरब बहुत बढ़िया चल रहा होगा तेरा ये बिजनेस कितने साल से यहां सेटल हो? शे साल हो गैसे तेरे भाई अनिल के बारे में कोई ख़बर है क्या तुझे? नहीं तु जानती अभी वो कहां पर है? सरजीव, देखिए तेरे सामने से अच्चा वो फाईल मैंने अभी तक क्लोज नहीं किया तुससे अगर उसी दिन अच्छी तरह से इंक्वारी कर ली होती तो वो फाईल क्लोज हो जाती इसनो, इसका बाप है न वो गंगाधर अपनी राजनिती की पहुँच का इस्तिमाल करके केस को दवाने में काम्याब हो गया था सरजी, भगवान के लिए हमें परिशान मत कीजिए क्या तु जानता है, इसका खांदान कितना महान है पता है सर आप इसके भाई को पकड़ने के लिए इसके घर आकर इनको परिशान करते थे तभी हमारी शादी हुई थी सर आप हमें भी उसी तरह परिशान करेंगे तो उपर तक जाकर आपकी शिकायत करनी पड़ेगी जब प्रासकल, मुझे डरा रहा है किसकी और काई शिकायत करेगा तू हाथ बंत लगाना उन्हें हाथ लगा है तो क्या कर लेगा हाथ लगा है तो काट कर रख दूगा जब जाओ उन्हे मेरी बहेंग को शराब पीकर छेड़ रहा था अगर ये शिकायत कर दी ना तो वर्दी उतर जाएगी इसलिए आवकाद मेरे तो काट कर तुझे गधों को नहीं खिलाया तो मेरा नाम बदल देना पुलिस वालों से उलचता है छोड़ूगा नहीं अनेल तुमें ये सब करने के क्या ज़रूर थी जू मैं तुम्हारी जगे होता ना तो ये पुलिस वाला इतिन देर जिन्दा नहीं रहता ए छुटकी तेरा ये पती तो औरतों से भी ज्यादा गया गुजरा है अपने घर की इज़द भी ने बचा सकता ये तो बाकरी सरदर्द हो गया है मानता हूँ अनिल ने हमारी फेवर की लेकिन अफसों से कि वो पुलिस से उलजाए उसके लिए तुम क्यों रो रही हो तुम जिंदगी में हमेशा अंसु बहाती आ रही है हमारे परिवार में क्रिमिनल पैदा होगि है तो उसके हमारी क्या गलती है जो होगा देखा जाएगा परेशान मत हो एक बुरी गेहूं मुंग लिखो पाँच किलो पाँच किलो गीला नारियल पंद्रा किलो पंद्रा किलो चौली पंद्रा किलो पंद्रा किलो ओहा पाँच किलो पाँच किलो और और बोल ये या? अरे गधे ये क्या लिखा तुने शेखर बच्ची कहीं नजर नहीं आ रही दिखाई नहीं देज legislature पारो के साथ कहीं खेल रही होगी वो पारो के साथ नहीं है देखकर आ रही हूँ कहां चले गई वो तो फिर कहां गई रही होगी उडिया तम्हाल के उतरना बिटा हम लोग घूमने के ले गया थे जीजू गाड़ी बहुत अच्छी है लेकिन चाबी तो मेरे पास है बिना चाबी के गाड़ी स्टार्ट करने में माहिर हूं है इसका मतलब तुम गाड़ी उडाने का भी काम करते हैं तीन साल हो गए उस काम को अब चुप यह जीजू आली देना है तो देदो अगर मैं पहले वाला अनिल होता तो गाड़ी लेकर कपका भाग गया होता तो गाड़ी में चलाओ आज मैं आपको दिखाओंगा कि गाड़ी चलाते कैसे हैं कि यह बढ़िया माल है सच में कितना बढ़िया माल है ऐसे क्या देख रहे हो अच्छा माल होगा तो अच्छा ही कहेंगे ना अलो जल्दी पैक करो भाई सुधाकर यह सामान जल्दी निकालो वो लिस्ट दीजिए के दर लिस्ट दो जे अनिल भाई है वह उसके पीछे के आओ गया हमारा आदमी यह जल्दी दे दो जे पिछली बार जो ले गया तो वह खराब था इस बार असा नहीं होना चाहिए छो कोई कहीं भी आ जा सकता और कारोबार कर सकता है ऐसा मालिक हाँ बिल्कुल प्रिश्ट प्रेट्टोर प्रम का मैनेजर तुई है ना जी हां काम करने वाली लड़की सासी मदाख कर लिया तो गुंडों से पिटवाया मचे हां समझा नहीं यह मामला उस समय कहा जब अनिल गा अधर जल्दी कर अच्छा तुम क्या देख रहो इनने लगी चुलाएंगे तो खुन कराप सकता है उनके लपड़े को उनीको निपटने दो तुम लिस्ट में देखो क्या क्या है और क्या क्या नहीं है अज़िए अज़िए अज़ अज़िए अज़िए आप मुझे यहां कि छोड़ कर जा रहे हैं मैंने आपकी विज़े से तो पंगा लिया ने किसी को पंगा करने को नहीं कहा था जिसने शुरू किया वही खतम करें तो अच्छा है यह तो साल भर का राशन लग रहा है यह हमारा चार दिन का राशन पानी है जाने और आनी की गाड़ियां जब आती हैं तो हमारे धाबे में जगय नहीं मिलती और जब भी सिकंदर भाई की लौरी आती है ना तो फिर नाच गाना धमाल पूछो मत भाई लो खत्तम लास पैग है दोनों आधी आधी प्येंगे यह लो पहले तुम डखारो वह कौन है वह सिकंदर भाई और हमारे मालिक वह दोनों उधर क्या करना है उन दोनों की दोस्ती भिना अजीव सी है हमारे मालिक गाउं की भाषा बोलते हैं और सिकंदर भाई मुंबाईया लैंग्वेज एक दूत्रे को समझने में टाइम लगता है इनका ऐसे ही चलता है दरशाल इसे कहते हैं असली दोस्ती सिकंदर भाई भी शरीफ आदमी है वो में चारे गाड़ी चलाते हैं अग्वान इन दोनों की दोस्ती आइसे ही रखे है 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 हुडिया सोगी है कपकी सोगई खाना भी खा लिया अरे यह क्या कर दिया भर शाले कहां कहां देखता और देखता है डाड़ी चल रहा है दिखता नहीं गया अरे बात दिखने की नहीं है भाई साप गारी है रस्ते पर चलेगी तो कही न कहीं तो ठकरा भी सकती है न भाई पर तूं इतना ज्यादा excited मतो सब solve हो जाएगा ए कैसे solve करेगा ए तेरा जासा छोटा गाड़ी नहीं है land cruiser रैंड गाड़ी का नमबर नोट करो और पुलीस को बलाओ जो दिन जेल में रहेंगे तो दिमाग ठिकाने आ जाएगा अरे भाई पुलीस की क्या जरूरत है भाई अरे गाड़ियां आपस में लगी है थोड़ा सा एक्सिडेंट हुआ और क्या हुआ अ लगता है जन शुरू हो गई है सिकंदर भाई को आथ पागाना किया हुआ किया हुआ है अनिल आइव आजपास कोई अस्पिटल लेंगे तुरे क्या कर दिया है तो रहें तो नहीं है अल्प करो जल्दी आब जल्दी भाई तो आप मर्द हो अनिल तुम्हें बीच में आने की क्या जरूर थी यह उन दोनों का प्रॉब्लम था आपस में सुल्जा लेते इसमें मैंने खलत क्या किया सिकंदर भाई मेरे नहीं आपका दोस्त है कुछ भी हो पुलिस केस तो हो गई अगर वो मर गया तो मर्डर के मैं हरां करने केविए तुम्हारे और कितने रिष्टदार है मेरे प्यारे जीजु मैं यहां से जा रहा हूँ बरसों मैं जेल की हवा खा चुका हूँ अब मैं वहां जाकर और नहीं सरना चाहता मुझसे जरा भी प्यार है तो मेरा गुनाह तुम अपने सिर पर लेकर मेरा साथ दो तुम्हारी बच्ची को मैं अपनी बच्ची की तरह और तुम्हारी बीवी को अपनी सगी बहन की तरह मानता हूँ तुम सभी लोग मेरे दिल में थे और हमेशा रहोगे पुलिस का लफ़ाख खत्म होने के बाद मैं वापस लोटाओंगा आपका साला अनिल वर्मा यह लोग तो फिर से आगे है जीजू जीजू या है कल राज जिसे मैंने मारा था फिर से आया है जल्दी आओ वो देखा वो ही है ना जीजू वो मरा नहीं है अरे यह तो किसी और को भी साथ में ला है वो लोग यहां क्यों आयोंगे बतला लेने के लिए जिस तरीके से उंगली दिखा कर इशारा कर रहा था मतलब पुलिस में शिकायद नहीं किया है वैसे यह लोग कभी भी हमला कर सकते हैं होश्यार रहना होगा इन से जीजू जीजू इरादा नेक है तारा इल्जाम मेरे सर पे मड़के खुद भागने की तैयारी में था अरे नहीं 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 तो आपको एपरिल फूल बना रहा था शच में वो भी सप्टेंबर में क्या हो राइजी तुम्हारा भाई मेरी गर्दन फसाना चाहता है अरे तू सीरियस मत हो मैं मजाग कर रहा था जीजू से यह दुनिया गोल-गोल है यह सब देखना मुझे बहुत अच्छा लगता है तुम्हें यह सब काम आता है आता तो है लेकिन गाय भैसूं की दुलत्ती से मुझे डर लगता है इसी की वज़े से मैं इस काम में हाथ में डालता है हाई नाना जी नाना की प्यारी लाडली नाना जी ने अपनी लाडली के लिए तोफाल आया है वाव चॉकलेट शेकर सुनिये नाना जी आये है जीजू सफेज चट मिलेगी अलवारी में ले लो चट मिली हाँ मिल गई दोती है क्या जीजू वो देख वाँ सुख रही अरे नाना जी आ गया केदार ये जीप में जो सामान है उसे अंदर अरे समल के भागो मत अरे धेर सारा सामान ले आए ये हमारे ही बाग के केले हैं इसे पका कर खाना मेरा लड़का इसी के सोहबत में रहकर भी गड़ गया है मौसा जी मैं पहले वाला अनिल नहीं रहा मुझे तेरी बातों पर विश्वास नहीं है मौसा जी एक डखाए थी आगे चलकर वालमी की बनाना उसी ने राम सिता की कहानी रामैन में लिखी की नहीं काली भी किसी से कुछ कम नहीं थे लेकिन जब दास बने तो कितने मशूर हुए वो तो उसी तरह मैं भी वो अनिल नहीं रहा कुमार अनिल हो गया हूँ सच में तु बहुत बदल गया है अली हां अब तो आपको विश्वास हो गया ना मौसा जी कि मैं वो पहले वाला अनिल बिलकुल नहीं रहा इसके अंदर सच मुझ ऐसा बदलावाया है क्या नाना जी आप यहां कुछ दिन वहकर ही जाएंगे ना यही इरादा है यहां का हि पर देखकर ही जाओंगा नाग के शक्ति और नाग द्योंता की मडी की चमक से ही इस गाउं को नाग पंचमी गाउं के नाम से जाना जाता है और आज नाग पंचमी का उठसम है और इस खुशी के अऊसर पर मैं आपके सामने प्रोग्राम करूंगा कुछ फिल्मी कलाकारों को आपके सामने पेश करता हूं सबसे पहले मल्यालम के सुपरिस्टार मोहनलाल जी को आएए देखते हैं उनकी एक जला अब हमारे फिल्म जगत के सुपरिस्टार आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं मेगा इस्टार ममूटी अब देखिए उनकी एक जलाग किसी ने छूचा किया तो नो जिस्म रहेगा ना खोबी समझ क्याना अब उठी का राम तो सुनाई होगा थेंक्यू थेंक्यू अब आ रहे हैं हमारे इंडस्ट्री के कभी राज कहलाने वाले जैश्च थेंक्यू थेंक्यू अब आ रहा है हमारे फिल्म के कॉमेड़ी स्टार मिस्टर जगदीश अब देखिए उनकी एक जबाए जीचा इतरे हैं हमने जिसको पीटा था हुआ है हमने हो देखो जान बचानी तो भागो यहां से हमारे है सुल्तान सल्मा झाले यहां से हजग इसे इस तरह क्यों मार रहे हैं आप लो जो भी प्रॉब्लेम हैं आम बात्चीस तरह सुझा सकते हैं अने रुको वो लोग अभी तक आये क्यों नहीं फंक्शन को बीच में छोड़कर कहां चले गए थे हम लोग हम लोग चाय पीने गए थे तुम लोग बाहर क्यों खोड़े हो शेकर कुछ न कुछ तो लफड़ा है सोचा तुम्हारे आने के बाद अंदर जाएंगे दर्वाजी की कड़ी टूटी हुई है लगता है कोई अंदर गुस क्या है यह किसका काम हो सकता है यह चोरों का ही काम होगा अक्सर इस तरह कुंडी तोड़कर चोरी करते हैं शेकर संबाल के जाना यहां रखा हुआ पैसा खैब है पंप का पैसा था अब मैं सेट को क्या जवाब दूगा भरोसा हो गया ना घर में चोरी हुई यह लो वहां से निकाल कर चावल के डबे में रख दिये थे मैंने चावल के डिबे में चोर का बाप भी माने पहुँझ सकता क्या दिमाग पाया है चुटकी नहीं लगता है किसी ने घर की तलाशी लिए सई है कुछ भी हो कल हमें पूलिस में कंप्लेंट निकवानी किस्मत अच्छी है जो 32 दांट मिले हैं वरना मसूड़ा ही छिल जाता जीजू वो देखो पूलिस की गाड़ी आकर रुकी है देखो उनके इधर आने से पहले मैं भाग जाऊंगा तुमको भी साथ भागना है तो आजाना तेरे साथ मैं क्यों भागू लो कर लो बाद कल हम दोनों के लफड़े में एक आदमी लुड़का था कि नहीं क्या का हम लोग दोनों हां लो पूलिस अगड़ो असको वो किसलिए भागा पता नहीं सर भागकर कहा गया मैं नहीं जानता सर पता नहीं है हम लोग सोच ही रहे थे आपके पास आकर कंप्लेन लिखवाने के लिए लिए कंगाधर तुम यहां पर हो ओ अपनी बेटी का हाल चाल पूछने आये हो तो फिर वो कहां है लगता है एक बार फिर हमें मिलना पड़ेगा क्यों गंगाधर तुम्हारे बेटे के बारे में कोई खबर है नहीं अभी तुमने कहा था कि तुम्हें कोई कंप्लेंट रखवानी है कल रात को यहां पर एक चोर आया था सर रादेशंप इनकी कंप्लेंट क्या है लिख लो म वो आये यहां नहीं सिधा पुलिस्टेशन में आएगा है कि नहीं हम इसे उठाकर गाली में डालो सर मेरा गुना क्या है यह सब तुम्हें पुलिस्टेशन में बता देंगे चलो रहे क्या तुम से ही क्या रहा हूं पापा पापा तुम यही पर बैठो बेटी मैं छोड़ा कर लाता हूं कि मेरे ख्याल से इस नाम का कोई आदमी अरश नहीं हुआ है कि डियस्पी साहब एंटी क्राइम एक्सकॉर्ट में होने को जैसे शायद एक केस वहां दर्जुआ होगा आप अपना कंप्लेंड लिखवा दीजिए नमस्ते राजशेखर आपका दामाद है क्या हां सर शादी अब यह चींठी को भी नहीं मारा ठीक है मैं इंट्वरी करता हूं पता है साब मैंने जो कुछ भी का वो सब सच है उन मुंबई वालों से लफड़ा मैंने नहीं किया अनिल ने किया था वो भी उसने जान बुझकर नहीं जजबात में अकर किया था तू सच कह रहा है मुंबई में कितने सालों तक था मैं मुंबई कभी नहीं किया सर्थ पाकिस्तानी टेररिस्ट से तुम्हारा क्या लेना देना है टेरिस्ट से यह आप कैसे बातें कर रहे हैं अब तेरी तू मुंबई में रहता था न टेररिस्ट लोगों से तेरा संबंद भी था अब ये सच्छाई तेरे मूँ से उगलवाऊंगा सर्थ क्या है वी गौट इस इन्वेस्टिकेशन रिपूर्ट सर्थ इसमें लिखा ये किरला से बाहर गया है ये भी लिखा है ये कुछ दिनों के लिए अपने परस्नों काम से बाहर गया है क्या है अधिया क्या आयम एहमर्शाः हाँ सॉरी मुझे लगता है ये वो नहीं है जिसकी तलाश आपको है ये इस राइट हैंडर आयम तो सेहीं ये इस इस हिम ये है वो फाइल जिसे हमने शेहर से ढूंड निकाला है आप तहाएं तो देख सकते हैं पोलिस रिकॉर्ड में दो हजार पांच नौवंबर पचीस को राजा पुलिस एंकाउंटर में मारा जा चुका है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में उसकी बॉड़ी से मिला था थर्टी बुलेट्ट् एक तम एक जैसे दो लोग आई कांट बिलिव दिस एनिवे आई वान तो टॉक तो ही रुके डस्टिडी में कहीं कुछ हूच नीच हो गई तो कैसे पूस्ताज करना चाहिए यह पूलिस से बहतर मैं जानता हूँ शाह एहम शाह मैंने आपको पैचाना नहीं तुम मुझे इतनी जल्दी भूल लें सकती हो मैं आपको नहीं जानता है यह तुम मुझे जानता है और मैं तुझे खालेद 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 तेरे बड़े बाप लोगों को इसके जिन्दगी कीमत चुका कर मैं यहां पर आया हूँ सुन चले दरा असली गुनेगार तक पहुँचने के लिए कभी कभार ऐसा करना पड़ता है कोई बात ने तुम जाओ मैं जानता हूं सा इन्हीं लोगोंने सब कुछ करवाया है कोर्ट तक वो लोग कहां पहुँच बाते हैं लेकिन पुलिस हो कानौन हो गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं साब जरा रुको इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश कीन है तो तू जिन्दा नहीं बचेगा क्या समझा मेरा किसी से कोई भैर नहीं है मैं किस से शिकायत करूंगा जोर्ज इसे इसके घर पर छोड़ दो पापा क्या हुआ जी अरे कुछ नहीं हुआ पुलिस वालों को खलत फैमी हुई थी उन्हें पता चला कि मैं बेगुना हूं तो मुझे यहां तक छोड़ने आए है ना सर एक मिनट रुकिये सर आप मेरे सगे बेटे के साथ ऐसा सलूक करते तो शायद मैं बरदास्त कर लेता क्यूंकि वो एक गुनहगार है उसके बदले में ही भगवान ने मुझे शेकर जैसा शरीप दामाद दिया इसने क्या गुनाह किया जो आप ले गए जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है गुडिया तुम सोही क्यों नहीं पापा डर लग रहा है किस बात का डर बेटा इससे पुलिस वाले आए तो अब कभी पुलिस नहीं आएगी तुम सोचा बेटा तुम रो करिषवाव डरारी है मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मेरे पीछे भाग लो मैं तो बच गया समझ गया पुलिस की जात कैसी होती है कौन है शेकर बेटा मौसाब गया नहीं तो अभी तक यहीं है कल भाग यहां से अरे रुकी है बेटा कांदान को बरबाद करने वाला आसूर है यह ऐसा मैं नहीं क्या किया तेरी संगत में रहकर मेरा बेटा बरबाद हो गया उससे तेरा जी नहीं भरा तो मेरी बेटी का घर बाद करने आया मैं तो यहां जीजो और वच्ची से मिलने आया था अगर मुझसे किसी को तकलीफ है तो मैं चला जाता हूं कल सुबह पहली बस से चला जाओ अभी क्या अभी जा नहीं बाबुजी आया है तो रहने दीजे किसी को आधी रात को घर से बाहर निकालना लच्चेशना अभी का अभी का इंप लेन रहा हुच्चेशना है थांभी को देख़गा जीजे को तो यहां झाला जेंग है तो बाद यिष्याओं और जोजाओं पृष्छित अंगा लुप लुपक्लि युपक्लिव वा लुपक्लिव भाँ भाँ! कर अज présentे एप भर समय हम शायों दो चाई हम और देकर लिakedड़ क 1 लोत धृब ऐल हृँ 이후 कि आंगागे मी अ कर लitas दो भी आपाम हृँ कर दो को बाल कर दो कर दोजा है हम लोग गाउं जा रहे हैं रेस्टरांट मैं आने के बाद शुरू करूंगा यह टूटे-फुटे कांच का कुछ कर दे ला काल सुबाह नया मैनेजर चार्च ले लेगा ठीक है मुझे क्या करना है जीजू गाड़ी निकाला हुआ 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 मेरे यहां आने से ही सब लफ़ा हुआ कल रात वो लोग मारने ही आये थे जीजू तुम मुझे पुलिस के हवाले करते हो तुम सेफ हो जाओगी जेल में रहा तो मैं भी सेफ रहुआ हुआ कि बाबुजी में चलता हूँ कहां जा रहे हो अमारे सेट का कमिशनर से अच्छा रिष्टा है उन्होंने कहा कि वो बात करेंगे इसलिए मिलकर आता हुआ जाओं जीजू तो जरूर आएंगे छुटकी पर मेरा कोई भरोसा नहीं कि अच्छा हुआ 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 है यह अमारी पिछे को मारा है कहा देंगर गाड़ी चड़ा रहा है कहा प्रहा हुआ है यह यह हुआ है कि अच्छा रहा हुआ हुआ है एनोने कहर लिया हमे कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 कि दरना मत कि अपने आपको पीटी उशा समझ कर मेरे पीछे होलो बालो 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 कि आपाई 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 झाल यह चुछा nets fit प्राजाटा़ा यौिर्ण युछा युछाइ़ाराजं प्राजा युछान क्पाटी औाजाज। कर दो संक maps पर मुदल उना! कर वर नना! बहसा शचिलाफ़ है कर दो भूब कर दो पन बड़ हैं अदिए। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पो झाल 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 तो तू मान ही गया कि तू राजा है जी हाँ मैं ही हूँ असली राजा दस सल पहले मुंबई पुलिस ने राजा को खतम कर दिया था मैं वही राजा हूँ लेकिन आज मेरी बीबी है बच्ची है मन की शांती है मेरे परिवार की सुपशांती छीनने की कोशिश तू और तेरा बॉस कभी मत कर दा अगर कोशिश की तो धर से सर अलग कर दूँगा कर दूँगा जीजो कौन हो तुम मुंबई में बड़ा आदमी बनने गया था लेकिन बन गया एक टाक्सी ड्राइवर और एक दिन एक टेक्सी रुखो रुखो पुलिस मेरे पीछे गाड़ी सिधा चलाओ जलो जल्दी जलो जल्दी जलो आगे से राइट बस इते रुको रुको तुनो कभी मेरे नेजर के सामने आये मुझे पंगा लेने का कोई शौक नहीं आप जैसे लोगों से दूरी रहता हूं जली जा कि इतना लेट हुआ तो मैंने समझा कि पैसे गये हाथ से मैं तरे बाप की पैदाश नहीं हो बे तेरी तो उन लोगों ने हमें धोका दिया पुलिस को पहले से खबर किया था वारे डिल के बारे में पुलिस पहुंच गई थी वहां पे बाल-बाल बचके आ रहा हूं मैं उस टेक्सी में मेरा बैग बदल गया यह जूट बोल रहा है बॉस बहुत अच्छा काम किया सब आप मेरी बैग लेकर आगए ले देकर यही प्रापरटी है मेरी इसमें क्या है तु जानता है कुछ भी हो मुझे क्या मतलो मैंने तो उसे चुआ तक नहीं का यह तो देख ल नाम क्या है तुम्हारा राजशेग राजा हमारे साथ काम करोगे हमारे काम में थोड़ी सी बेहिमानी है लेकिन हम बेहिमानी का काम भी बहुत इमांदारी से करते हैं मेरी इमानदारी को देखकर उन लोगों ने मुझे अपने ग्रूप में शामिल कर लिया मैं बिना कुछ सोचे समझे उनके साथ काम करने लगा राजा को देख आ दंदाइक अगया है ते ना दंदाण तरी जगे तो छिन गें चंदरू बॉस को अब तुम्हारी जरुवत नहीं है राजेक भाई का जो ट्राइवर था सिकंदर वो बाद में मेरा ट्राइवर पांगिया बंबई में बं धमाके हुए जिससे मेरा दिल तेहल किया त्री ब्लास डिस्टर्ब दा इंडियन सिटी ओफ मुंबई इस विस्पोट में पैंतीस लोग मारे गए हैं तकरीबन सतर लोग गंभी रूप से घायल हुए हैं इस विस्पोट ने व्यावसाई को भ्योग और व्यापारियों को बुरी तरह से प्रभावित किया है नाशनल इंवेस्टिकेशन सेर्विस न्यू डेली हस फिगर तबलास अन कंफिर्ण बाइव और आतंकवादियों के बीच साठ गाठ हैं ऐसा केस फाइल करने की तैयारी शुरू की गई एंकाउंटर स्पेशलिस दया पाटेल अंटि टर्रिस्ट का चीव बन कर नियुक्त हुआ जनता की सुरक्षा के लिए कलेक्टर महिंद्र वर्मा को नियुक्त किया गया सार इनके पीछे कौना ने ये पता करने के लिए उसको सिंधा पकड़ने पड़ेगा सार अग्राइब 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 अग्रजा भाई मुम्मई ब्लास्ट में चंद्रू भी जुड़ा हुआ था और उसकी आतंकवादियों से सांठ गाठ है ये बात मुझे सिकंदर भाई ने बताई तो मुझे यकिन नहीं हुआ अग्राइब आए अटे में Now I will shoot you Hands up Now you shoot me Now see this You want this No ुज़ Do it now See shoot विद्धिया इसलिए इसलिए अरे शेखर तुम वह तो सुप्राइज मैं कहा कर्थी थी ना शेखर के बारे में अलो तर आपको चार्ज लेते हुए टीवी में देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा तुम यहां कहा रहते हो शेकर मेरा चुटा सा बिजनस है आप उस अंकल को जानती है यह मुमी के गाउंवाले है अपका नाम क्या है अनू शेकर कभी टाइम मेले तो हमारे घर आना जरूरा यह लग मेरा कार तो हम चलते हैं जी हाँ सर आपके साथ कुछ सिक्यारिटी वगिर नहीं है हमें भी प्राइवेसी की जरूरत होती है चलता हूं जी सर्थ आतंकवादियों से साठ गाठ है ये बात मैंने वामशी सर से पूछी लेकिन जैसे उमीद थी वैसा जवाब नहीं मिला मुझे राजा चंद्रू के और हमारे धंदे में किसी से भी रिष्टे हो सकते हैं तुम्हारा अससे कोई लेना देना नहीं है तुम सिर्फ अपने काम से काम रखो जस्ट माइंड या ओन बिसनेस अंडर्स्टेंड नया कलेक्टर सारी ख़वर तुम्हें दे रहा है सा चंद्रू ने मुझे बताया है हमें आपस में मद्भेद हो सकता है हमारे ग्रूप के साथ धोगा धड़ीगा तो फिर उस दिन सिकंदर भाई की बेटी की सालगिरा थी तो मैं केक लेकर उनके घर चला गया अब भावी जी नमस्ते सिकंदर भाई है अंदर ही है देखो राजा भाई आए है एपी बर्स दे बेटा ये केक आपके लिए जब हम लोग आएंगे तब इसे काटेंगे ओके थैंक यू अंकर विटा बस हम यू गए और यू आ जाएंगे फिर हम मिलकर सेलिबरेट करेंगे ओके वाई कम नमस्ते मैंने सीधे कलेक्टर से मिलकर ये बात बताने का फैसला किया सब्सक्राइब को मिलने चाहते हैं मैं उनी से मिलने जा रहा हूं चलिए अपने गाड़ी में चलते हैं आच्छा जी मैं अभी आ रहा हूं मावेटी कहां जा रही है हम शॉपिंग के लिए जा रहे है शॉपिंग करने अचा अचा अभी मैं करेंगे अच्छा अच्छा आप साब से मिलने नो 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 not this I need a detailed report वेट बेठो प्लीज। तुम क्या बिजनेस करते हो? एक्सपोर्ट एक्सपोर्टिंग। एक्सपोर्टिंग। कौन सा प्रोड़क्ट एक्सपोर्ट करते हो? फरनीचर बगेर हैं। फरनीचर। तुम्हारे बारे में मुझे विद्या ने जतना बताया था मैं उतना ही जानता हूँ। अपकोर्स एक हत्तक में तुम्हारा रिस्पेक्ट भी करता हूँ। वो कहती है छोटी उमर में ही शेकर मुंबई आ गया था यहां आकर उसने पढ़ाई लिखाए कि और बहुत कुछ किया वगेरा वगेरा। तुम्हारे बारे में उससे ज्यादा नहीं मालम। राजा इस वक्त मेरी कस्टडी में है। और वजय तुम्हें तो पता ही होगी न राजा। कम। लुकमी राजा। मुंबई पॉलेटिन सिटी के चार आइडियल स्पॉर्ट का नजारा तुम इस वक्त देख रहे हो। हमें इंफर्मेशन मिली है कि इनमें से किसी एक जगह पर ब्लास्ट होने वाला है। टेल मी देट। तुम लोगोंने कहा बम फिटका रखा है। बम? मैंने कोई बम नहीं लगा है। राजा तुम इतने गरीब लोगों की जान के साथ क्यों खेलते हो। क्या चाहिए तुम्हें पैसा। सर मैं कुछ नहीं जानता। राजा प्लीज हमारे पास बिलकुल भी वक्त नहीं है। जो भी करना है जल्दी करना है। वहाँ सिकंदर भाई के घर पर भॉम रखा गया है। वहाँ सिकंदर भाई के घर पर भॉम रखा गया है। राजगोड़ से तुम्हें कि दूए से तुम्हें रहाँ सिर्णेव कि दूए से ख़ूए कि अऩंदर इनके प्री नहीं कि अंवे इनके पर भी शुम्हें कि अऩंदर आख रूए सर वो आतंकवादी कहां रहते हैं वो जगे मैं जानता हूं सूlled लगादी थो सैट सर देखरें कितार को डिसनी किविए सही आगा जागा रहूं जांति हैं पर पौल То कि कानी थुकार कर्ष ऑफटNewसेशेट ऐर से खिषयें अधले पेखरें आजसेशना का तरहरा सब डिस्ते नोगेटेजिनिते आखरें तुम्हारे पीछे वाली बेल्डिंग पर नजर गुमा कर देखो मेरी बच्चे को कुछ मत करना हमें बच कर निकलने के लिए गारी चाहिए पुलीसिया चाल चलोगे तो तुम्हारी बेटी की खोपड़ी खोल दूगा मेरी बच्ची मुझे चाहिए मेरी बच्ची को वापस लिए मैं हाँ चोड़ती हु तुम्हारे साथ मैं मैं पुलीस कस्टड़ी मैं मैं कुछ नहीं कर सकते हुआ प्लीस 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 व कर से बड़ sausage प्लीस बेटी मेरी बच्ची को भजी बच्चरणी मेठે भी rest मेठे, जय को इज दुग नो जैष झाल झालग झाल सं mans तो झाल झाल भूस्पाँ झाल कि पर Chief झाल झाल जहम झाल गउ Krishna Vaamshi has been arrested from his house in police attack His wife and daughter were dead during this operation Police suspect Vaamashi is behind Mumbai terror attack Main accused in Mumbai terror attack Raja was shot dead in a police encounter The master breyn behind the terrorist attack Raja was shot dead by police and the kindman Chandru is absconding राजा शौट डेट सारी जनता यही समझ रही है कि राजा अब इस दुनिया में नहीं रहा मुमई पुलिस के पुलिस रिकॉर्ड में कल जो पुलिस एंकाउंटर हुआ था उसमें राजा मारा गया और चंद्रू बच निकला लेकिन मरने वाला आदमी राजा नहीं बलकि चंद्रू है यह बात सिर्फ हम जानते हैं यू समझो कि बच्ची की जान बचाने के लिए यह एक ऐसान है लेकिन एक बात तुम दोबारा कभी भी यहां दिखाई मत देना शेखर कभी मुमई में आया ही नहीं अपना गाँ छोड़कर वो कहीं नहीं गया यह बात यह फैल है उस दिन चंद्रू का नाम देकर मुझे फरार करवा दिया गया वहां से मैं चंद्रू के घरवानों से मिलने गया उसके बाद चंद्रू की बहन राधा मेरी घरवाली बन गई चंद्रू और मेरे बीच क्या हुआ ये बात ना राधा को पता थी और नहीं उसके घरवालों इस डॉन का नाम तो मैंने सिर्फ सुना था आज पहली बार अपनी आँखों से सामनी देख रहा हूँ अगर भूल से भी मेरे मुझ से कुछ अनाप शनाप निकला हो तो आप उसे दिल से मत लगाना मुझे माफ कर देना मैं कौन हूँ ये बाद सिर्फ तुम्हें पता है और किसी को पता ना चले अलो राजा पैचान ही गए होगे के मैं वमशी बोल ला हूँ कृष्णा वमशी तुम ही वो राजा हो ना ये साबित करने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी तुमसे एक छोटा सा काम है और तुम्हें आना होगा मेरे पास मैं कभी नहीं आऊंगा बीवी, बच्चे, फैमिली ये सब छोड़कर तो तुम्हारा आना बहुत मुश्किल होगा ना वैसे इस बोच को कम करने के लिए मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ तुम्हारी ससराल के सामने एक खेती वाली जमीन है उधर 40 आदमी काम कर रहे हैं जिनमें कुछ बिहारी हैं, कुछ बंगाली और उनमें चार मेरे आदमी है जिस तरह सिकंदर की फैमिली को बरबाद किया था ना तेरी फैमिली को भी कर दूँगा चला, क्या हुआ? हमारे आदमियों में चार लोग उनके हैं अरे? राधा राधा वो लोग मार्केट गए हैं मार्केट गए हैं इसका कितना शेकर तुम कब आए बस अभी अभी कमीशनर से मिलने गये थे ना क्या हुआ उनकी तरफ से अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है यह चाहिए नहीं चाहिए ले लो नहीं अरे? यह भी ज्यकतों यह जप मेर्शी हैं यह डिसे इसके हाँ जीचा जी अपने दोस्ते में ले गए है, मम्मी, तो मैं आपको, बता दोगा, ठीक है, कर दो तो मैं आपको, जीचा जान, जीचा झालः, कि मम्म YOU अजए Сп다. क्वाविख风 यह चाहं कि नाचा चाह, कि नाचा यह चाह यह वाला वह ले- ले लो जो चाहिए ले लो ठीकिट मिंझागे बिस दो शीक होता है म अ मी हाह यह चाहं कि नाचा शेखर वहां क्या हुआ है नोटी मोटी लड़ाई होगी चलो किसने की उससे हमें क्या लेना देरा चलो गर चलते हैं कि कोची में कितने दिनों तक रहना है शेखर नया पंप है उसे सेट करने के लिए मुझे खुद रुपना पड़ेगा सब सेट होते ही आ जाओगा चलो बाई गुडिया बाई पापा वह मशी ने मुझसे कहा कि हमारे आदमियों में तीन चार आदमी उसके मिले हुए है मेरे आने तक इन लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी तुम्हारे सर है इनके शरीर पर खरोज डालने से पहले उन्हें मुझे मारना होगा ज्यादा बाते मत करो क्या जीजू आपको मुझे पर भरुसा नहीं है वैसे आप जा कहा रहे है मॉम्बाइड मॉम्बाइड है झाल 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 बास के सामने कैसे बठते हैं शयुद बुल गया जल्दी बताईए, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ दस साल पहले तुमार तुमारे दोस महिंदर वर्मा ने मेरे धंदों के साथ साथ मेरी पूरी फैमिली को खत्म कर दिया था, याद है मुझे तुम से उसका पुराना हिसाब सूच समीच चुकाना है बीते हुए दस साल, हम लोग जेल में सिर्फ यही उमीद लेकर सड़ते रहे कलेक्टर से बदला चुकाना है, यही हमारा मकसद है आज कल कलेक्टर बहुत उची मुकाम के है, वो इस वक्त तमिल लाडू में चीफ सेकरेक्टरी है अपनी बच्ची की शादी की तैयारी के लिए एक महने के लिए कोयमतूर आया है सेंट्रल मिनिस्ट्री से अच्छे तालुकात होने को वज़े से उसको मिल्ट्री प्रोडक्शन मिला है उसको जान से मारना है एक प्रोफेशनल किलर जो काम नहीं कर सकता इसलिए काम तुम को करना है तुम दुनों में पूराना रेलेशन होनी को यसे तुम्हार लिए बहुत आसान तुम लोगों के इस वक्त दो ही दुश्मन है एक मैं दूसरा चीफ सेकरेक्टरी मेरे हाथों चीफ सेकरेक्टरी को मरवाओगे और उनकी सिक्यूरिटी फोर्स के हाथों मुझे मरवाओगे ब्रिलियंड केम वहां से बच के निकलना तुम हारा जिम्मा होगा अगर मैंने नहीं किया तो तू करेगा क्योंकि तुम अपने परिवार से बहुत प्यार करते अलेद गन उठाए हुए बरसो गुजर गे प्रैक्टिस किये भी न तू सही निशाना नहीं लेगा सकता इंडियन मिलिटरी की वहां पर सिक्योरिटी है चीफ सेक्रिटरी जिसके स्टाउस में ठहर है वहां पर कोई हथियार लेकर नहीं जा सकता मैं खड़े-खड़े अरेस्ट हो जाऊंगे यह हथियार मुझे चाहिए उसका इंतजा में खुद करूगा लेकिन एक बात याद रखना अगर मेरे परिवार को कुछ हुआ तो मौत के मुँ में चीफ सेक्रिटरी नहीं जाएगा राजा की राजा की राजा की राजा दस साल के बाद राजा राजा ही है once a king is always a king sir, a man has come to see you but he has not taken any appointment sir he is a Malayali okay, let me see sir, he is the person Raja, I know him let him in Vidya, आजकल आती नहीं है वो कल मैं Vidya, जरा यहाँ हो आपने मुझे पैचान लिया बेलकुल, तुम ही कैसे बूल सकता हूँ उमीद नहीं थी कि तुम से दोबारा मिलूंगा दस साल का लंबा समय पेट गया वैसे तुम काफी बदल गए हो विद्या, बच्ची को बलाओ जी, बेटी यह तो जैसे एक सर्प्राइज हो गया यहाँ तक कैसे पहुंचे तुम यहाँ एक बिजनस के सिरसले में आया था तब पता चला कि आप यहाँ है हमारी सारी धन, दौलत और पुशी अब हमारी बेटी ही है हम किसी के कर्जदार हैं तो वो तुम हो ऐसी बात मत कीजिए सर सच तो यह है कि मैं आपका कर्जदार हूँ गलत रास्ते से हटाकर मुझे सही रास्ते पर लाकर एक नई जिन्दगी थी है सर आपने आज मेरा परिवार है, पत्नी है, बेटी है वो लोग कहां पर है? गाउ में है सर, गरीब परिवार की लड़की है मेरे आतीत के बारे में उसे कुछ नहीं बता कभी बताना भी मत, वो एक गुजरा हुए चैप्टर है बच्ची के इंगेजमेंट तक तुम यहीं रहोगे न, रहना ही पड़ेगा ठीक है, मैं जाकर उनको लिया आता हूँ तुम्हें जाने की जरूवत नहीं है, तुम्हारे घर के पास कौन सा पुलिस्टेशन है पुलिस उन्हें यहां तक सही सलामत ले आएगी चितूर पुलिस्टेशन, वहां के डियेसपी को मेरा घर पता है अरे, मौसा, मौसा जी भागो, पुलिस, पुलिस आ रही है अरे, पुलिस, चुटके, पुलिस अरेल भाया, शेखर का फोन आया था पुच्ची से? नई, कोयम बटूर से, शेखर के दोस्ट चीफ सेक्रेटरी है और उनके घर हमें तुरन पहुचने के लिए कहां है पुलिस तो यहीं आ रही है हमें ले जाने के लिए हमें ले जाने के लिए? वो सब मैं बाद में बताऊंगी, पहले तुम तयार हो जाओ मैं जाकर आती हूँ पपाँ, जाकर आओ बेटी नाना जी से आशरबाद लो, मैं आती हूँ नाना जी जाकर जल्दी आ जाना मौसा जी, मैं चलने के लिए तयार हूँ कैसे हैं सर? अगर आपको एतराज ना हो तो मैं जीप में बैठ जाओं राजा चीफ सेक्रेटरी को कैसे जानता है, मेरे जीजु और चीफ सेक्रेटरी ने एक साथ हाइस के तयारी की थी, मेरे जीजु तो हार गये लेकिन वो जीट गये, ठीक है जा बैठ जा, जी बिलकुल, इधर बैठ जा, नहीं आगे बैठ हूँगा, यह परवाले यहां तक तो तुम्हारी दया से जान बची हुई है, आगे भी रक्षा कर रहा है इसका बैग, लूँ, गाड़ी में बैग, प्लीज गेट हुए, प्लीज गेट हुए पापा, नमस्ते, गुडिया तुम जानती हूँ, यह लोग कौन है, पापा, यह आंकी हमाय स्कूल में चीवगिस्ट बन कर आई थी, ओ दुरगा, बहुत ही प्यारी बच्ची, बहुत अच्छा गाना गाती है, चली अंदर चल कर बैठते हैं, आए, आया, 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 आया क्या हुआ है, काबु में रहो, एक्स्कूस में, डीवास्पी पाउलो सपोतन इस वेइटिंग फॉर यू, ओ, वूड मॉर्निंग सर, आप अभी तब गये ने, वो क्या है न, मुझसे गल्टी हो गई थी, और मैंने गलास फैमी में पुरानी बातों को भूल जाहिए न, य मैं सारी बातें अपने दिल में दबा कर रखता था, कुछ भी नहीं बोलता, आउसर मिलने पर कर्स चुका देता हूं, वो भी सूथ समेथ, आप जाहिए सर, फिर मिलेंगे, बहुत चाहिए राजा बोल रहा हूं, या, टेल मी राजा, तू सुरक्षित बहार निकल गया है क्या? तिर्व मैं ही नहीं, मेरी बीवी, मेरी बच्ची, सब सुरक्षित है, क्या सोचा तुमने, तुम्हारे डर से मैं काम करूँगा क्या? मैं यहां उसे मारने नहीं, बचाने के लिए आया हूं, तुम्हारे या, तुम्हारे चम्चों का साया तक उसादमी का करीब, भटकने तक नहीं दूगा, मिस्टर कृष्णा वंशी जॉन टाइगर, पैसे के लिए कुछ भी करेगा, वो इस वक्त होटल ली मेरेडेन में है केशना, बचान साया हूं, आक नहीं, हमाओ ऑफ वक्त। केशना, जो मैं मारा करें पिलस, करीवाया है, बचानी औराम। भी कहिसे Такा बचानी तुम्हां सैजिर्टीन पेहां में। मेहंदर वर्मास दॉर्टर, बोथ आप देम विल देयर, आपको यू गोट इट हाँ, बोलिये सिकंदर भाई मॉंबई से एक इंफरमेशन है जीफ सेक्रेटरी को मानने के लिए वंशी और शाह ने मिलकर एक प्रफेशनल किलर कसुपारीती है उसका नाम है जॉन टाइगर काफी खतरनाक है लो सुसगाई के फांक्शन पर जरा केरफूट रहना मुझे बार का पूरा फूटज दिखाओ स्लो करना, स्लो करना इसे अच्छी तरह चेक कर लेना ठीक है क्या हुआ शीकर, क्या वात है वात देट वात पूरा वात मुझे वात कि अजो रध वात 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 झाल आ पाल झाल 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 क्या वात है शेकर? बुछ नहीं जर। गुट नाइट। आप तो बड़े कमाल के निकले जिजू। या सफाई दिखाई आपने। गवा कौन है। मैं। मैं नहीं हूँ। राजा, मैं आपको यह खुशकबरी देना चाहता हूँ। तुम लोगों का भेजावा इंटरनेशनल प्रोफेशनल खेला। जॉन टाइगर अभी 10 मिनिट पहले चीफ सेक्रेटरी के गैस्टाउस के पास मारा गया। उसके मृत शरीर को गैस्टाउस के ड्रेनेज में बहा दिया। यहां से ठीक 5 किलोमेटर साउट साइड जाएंगे वहां पर एक ड्रेनेज ब्लॉक है। बोड़ी चाहिए तुम आँसे कलेक्ट कर लो। गुट नाइट, sweet dreams। जीजू, आप सच में राजा है। राजाओं के राजा है। आपकी घड़ी। इनके साथ security नहीं है, पोली स्टेशन को इंफर्म किया। नहीं, मंदिर जाते समय कौन से security है। नहीं सर, ऐसी बात मत किजे, दुश्मन बहुत है। मेरा कौन दुश्मान है बहुत देर हो रही है मुझे जाना होगा अच्छा चलता हूँ जी सर मैं भी आपके साथ चलता हूं मंदिर अच्छा बच्पन में जब मैंने होस समाला था ना मेरी मा मुझे यहां लाया करती थी तब किसी पंडित ने मेरी मा को बताया था कि मैं पूरे सौ साल जीऊंगा अब भी मुझे यह बात याद आती है अगवान का नाम आते ही सबसे पहले कुल देउता की याद आती है उस दिन जब मेरी बेटी की जान मुसिबत में थी तब भी मैंने स्कूल देउता की ही प्रार्थना की थी अब मेरी बेटी की शादी है तो मैं सोचता हूँ उसका प्रोग्राम भी यहीं पर करवाओं यहाँ पर? लेकिन यह जगे सुरक्षित नहीं है ऐसा क्यों कह रहे हो? यहाँ कोई मुझे गोली मार देगा क्या? मैंने अपनी जिंदगी में आज तक कभी किसी के साथ नाइंसाफ ही नहीं किये अगर किसी को कोई तकलीप पहुँची भी है तो वो सरकारी कामकाश से सरकार हमें हुक्म देती है, हम तो हुक्म की तामिल करते हैं सही है भगवान की दया से मेरी जिंदगी में कोई कमी है तो वो है दुश्मनों की आजिकंदर भाई कृष्ण वन्शी कोई मतूर पहुच गया है होटल सिटी पाक में ठहरा हुआ है भाई कोई बहुत बड़ी कड़बड लग रही है पना वो खुद यहां नहीं आता अपना ख्याल रुखना टेक यह राधा राधा वो सब बाहर चला गया बाहर का वो लोग तो शोपिंग करने के लिए गया है है इधर यह देखो अब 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 है जीजु का फून हां जीजु तुम लोग हम लोग इस वक्त मॉल में है उम्हें जचाव है कि पश्चया थे बहुत पाहर ना समझते ही नहीं हो तुम लोग मैं साथ में आया हूँ ना जी जु आप टेंशन मतलो मैं सब को सही सलामत घर ले आऊंगा तुम लोग बही रुको मैं बस आई रहा हूं जी जी जाता तुम वढ़कर लोग मांपर यिर दोरो भुक्तुल हो इस पोपनाय inf鬟याय भुक वोग वरो ingredient including को रख जको कुम ड़ भाल को पर यह हुआ है हुआ हुआ है आवाज निकाला तो कोली मार दूँगा सिर्फ तुम कोई नहीं तुमारे साथ जो आये हैं ना उनको भी उड़ा दूँगा चुप चाप चल उधर देख चल राचा को फोन कर अनिल बोरो जीजू यहां लफड़ा हो गया इन लोगों ने हमें कवर कर लिया है हमें बचा लो जीजू अलो कृष्णा वंशी सर मेरे परिवार को कुछ मत करना सर वो मेरे लिए सब कुछ है आपके लिए मैं कुछ भी करूँगा तेरी फैमली को तो मैं छोड़ी दूँगा लेकिन उससे पहले मुझे तेरे चीफ सेकरेटरी की जान चाहिए वो इस वक्त गैस शाउस में अकेला ही है ना वक्त बहुत कम है कि आपके अग्यार कर दो में अटोर सेरी की जाए ड़के वोड़ी तेरे तो में अटशरी की जा है का उजस पतान झाल का उजस पतान का उजस पतान अरे तुम अचानक कहां चले गए थे क्या बात है शिकर जब मैंने आपसे कहा कि आपके दुश्मन है तो आपने यकिन नहीं किया क्रिश्णा वंसी और उसके साथ ही उन्हें जेल से निकलने के बाद आपको मारने के लिए मुझे चुना मैं यहाँ आपसे मिलने नहीं आया बलकि मारने आया मेरे बीवी बच्चों को मारते का यह धमकी देकर आपको मारने के जिम्मेदारी मुझे सौपी है सर मेरे बीवी बच्चे यहाँ सुरक्षित रहेंगे यही सोचकर आपको बचाने का इरादा किया लेकिन अभी मेरे बीवी बच्चे आपके बीवी बच्चे उन लोगों की कस्टडी में मैं कुछ नहीं कर सकता खुन खराबे की जिंदगी से है आपने मुझे बाहर निकाल एक नई सिंदगी थी आज मेरा परिवार है सिर्फ आपकी बच्चे से मैं किसको बचा हूँ अपनी जान से ज्यादा चाहने वाले परिवार को या फिर आपको जो मेरे लिए भगवान समाने आप ही बताईए से मैं क्या करूँ जैसे तु अपने परिवार को जान से ज्यादा चाहता है वैसे ही मैं तुम्हें चाहता हूँ उन्हें फोन करके काओ मुझे जिन्दा उनके हवाले कर रहे हो और वो मुझे मारे क्या चीज सेक्रेटी मारा गया नहीं मैं उन्हें मार नहीं सकता आप जगे बताईए मैं उन्हें बहां लेकर आता हूँ ठीक है शाह तुझे फोन करेगा अलो ये अर्पोर्ट के पास सेंट्रल बिल्डिंग के बैक साइड में पुरान एक बिटिश क्लब है चीप सेक्रेटी को वह लेकर आओ क्रिश्ना वामसी एक घंटे में वहां पहुँच जाएगा चीप सेक्रेटी को लेकर पहुचले में तुम्हें 45 मिट लगेंगे ज्यादा चलाकी करने के कोशिश मत करना किया तो तू जानता है तेरे पूरे खांदान को हम लेकर जाएगे समझा जानता है झाल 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 तुमने अपना काम किया फैमली सेफ है या नहीं फोन दर के पूछ लो हाँ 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 जी जी उन लोगोंने हमें छोड़ दिया है हम लोग चीफ सेकरेटरी के घर जा रहे हैं हम्ने अज़े अज़़ें अज़़ें जो दोड़ें को अज़़ेंगे हैं अब तुम जा सकते हो यह अज़ें़ पूरा किया अब हम चीफ सेकरेटरी को फूलों संजाएंगे समझे के अब तुम जा सकते हो क्यों नहीं है? क्या क्या से झालाट्छणा से प्लीक विर्डीन है कि दिमाग पर ज्यादा जोर मत दो यह तुमारे बॉस का इफोन है वमसी सर आपका भी फोन में उठाएंगे वमसी सर ब्रिटिश क्लब में एक घंटे में पहुचेंगे यह तुमी ने कहा था याद है ना सर बहुत जीली है अगर आप जिन्दा रहे तो मेरी जिन्दगी का सुकुन छेंग जाएगा चा अब आपको फोन की जरूरत नहीं है तुम्हें उपर बेजने का बीड़ा सिकंदर भाई ने उठाया है परिवार का बदला लेना चाहते मुअन टुम्हें एंगा बाना खुम्हें ऑपको जाएगागा अबी एंगा कर चाहते घचके जाएगा थाएगा याथवचे स्वाभा वा डिया है कि जा आपको पूचे हाँ डिव भाईवचे का पुम्हें जावचे साफड़गा कालेट जट्टेया कर दो, जुन कालेट प्रसाओ। कमी जासाओ ऑde happens कमी जासाँ wyमा ईंप झाल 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 इसलिए वमसी सहाब का साथ देने तुझे में उसके पास भिजवा देता हूँ। भूटो याँद। आपके पुराने दुश्मन आपको चोट पहुचा रहे थे। तो आपकी सिक्योरिटी ने उन्हें गोलियों से भूम डाला। केस क्लोस्ट। अरे पर गया। जीजू। हमारे केदार को बाहर कुछ लूग मार रहें। जाकर देखो ना। सबक सिखा दो उन्हें। क्या हुआ। यह उनका आपस का लफड़ा है। हम सरदर्द क्यों ले। जो जैसा करेगा वैसा भरेगा। उस दिन तो तुमने। इनकी यही एक बुरी आदत है। जहां मार पीट होती है वो उस एरिया में जाते तक नहीं। क्या हुआ। क्या हुआ। झाल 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 झाल